Hi friends, welcome to my channel. मैं हूं नेहा। आज हम बात करेंगे बेबीज़ केयर के बारे में और फोकस करेंगे बेबीज़ के फूड के बारे में। छः महीने तक बच्चे को सिर्फ दूध पे रखने के बाद हम उन्हें कुछ सॉलिड से इंट्रोड्यूस करते हैं। तब हमारे मन में बहुत सी ऐसी बातें आती हैं कि हम बच्चे को कौन सा ऐसा फूड दें जिसमें उनको न्यूट्रिशन भी मिले और उनको टेस्टी भी लगे और उनको खाने खाने की आदत भी पड़े। हमें बच्चे को कुछ ऐसे फूड देने चाहिए जिसमें उनको सारे न्यूट्रिशन जैसे calcium, protein, vitamin, minerals, fat, zinc सारी चीज़ें मिले और टेस्ट भी मिले। तो मेरे आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कुछ ऐसे बेस्ट फूड जो आप अपने बच्चों को ईजिली घर पर दे सकते हो न्यूट्रिशन प्लस टेस्ट के साथ। मेरे इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिए और प्लीज़ अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करिए एंड लाइक ज़रूर करिए। तो let's start the video. तो फ्रेंड्स, बेबीज़ के फूड में मैं सबसे पहले बात करूंगी फ्रूट्स के बारे में। कौन-कौन से फ्रूट्स आप बच्चे को दे सकते हो और फ्रूट को आपको कैसे कैसे देना है। तो फ्रूट्स में आप सबसे पहले जो सबसे पॉपुलर फूड है वो आप क्या दे सकते हो, केला, आम, पपीता और नाशपाती। इन सारे फ्रूट को आपको स्टीम में बॉयल करना है। बॉयल करने के बाद उनकी प्यूरी बनाकर अच्छे से मैश करके आप बच्चे को सर्व कर सकते हो। तो बच्चे को टेस्ट भी लगता है, इसमें बहुत टेस्टी भी लगता है। इसके बाद मैं बात करूंगी कुछ वेजिटेबल्स के बारे में। वेजिटेबल्स आप कौन-कौन से दे सकते हो। वेजिटेबल में सबसे पहले आता है potato, sweet potato, pumpkin, beans and matar. इन सभी को आपको अच्छे से वॉश कर कर स्टीम में बॉयल करना है। बॉयल करने के बाद मैश करके वेजिटेबल प्यूरी की तरह बनाकर बच्चे को दे सकते हो। इसके बाद मैं एक ये टिप बताऊंगी कि अगर आप छः महीने के बाद पहली बार बच्चे को देना शुरू करते हो तो आपको बहुत सारा नहीं देना है, आपको स्टार्टिंग एक चम्मच से ही करनी है ताकि धीरे-धीरे उसके डाइजेशन में हैबिट पड़े, उसका डाइजेशन थोड़ा मजबूत हो और जब वो थोड़ा सा खाने लगे, उसको खाने की आदत पड़ने लगे, तब आप क्वांटिटी बढ़ा सकते हो। तो वेजिटेबल सूप, वेजिटेबल प्यूरी के बाद अब मैं बात करूँगी राइस पोरिज की। राइस पोरिज आप कैसे दे सकते हो? राइस जो होते हैं बहुत ही कार्बोहाइड्रेट एंड विटामिन्स में हाई होते हैं, हाईली रिच होते हैं। तो आपको क्या करना है कि इनको अच्छे से वॉश कर कर दूध में बॉयल कर कर बेबीज़ को दे सकते हो। राइस पोरिज के अलावा नेक्स्ट मेरा फूड है वेजिटेबल सूप। वेजिटेबल सूप में आपको कैसे देना है, कुछ फूड ऐसे होते हैं जैसे गाजर या टमाटर, इनको आपको बॉईल कर लेना है। बॉईल करने के बाद इनका जो प्यूरी फॉर्म होता है वो निकालना है और आप सूप की तरह बच्चे को दे सकते हो। वेजिटेबल सूप के बाद अब आती है प्रोटीन रिच डाइट की। तो अगर हम प्रोटीन की बात करें तो प्रोटीन सबसे ज़्यादा दालों में होता है। तो आप मूंग की दाल या तूर की दाल, इनको पानी में बॉईल कर कर उसका पानी बच्चे को दे सकते हो। और अगर बच्चा नौ से दस महीने का हो रहा है तो आप पतली पतली दाल भी दे सकते हो या फिर उसे खिचड़ी में, खिचड़ी की तरह बनाकर भी दे सकते हो।
फ्रेंड्स, अगर आपके बेबीज़ को कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम है या फिर कफ रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है तो मैंने इसके भी वीडियो दिए हुए हैं। इसका लिंक मैं आई बटन पर दे दूंगी और अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे भी दे दूंगी, आप उसे देख सकते हो, शायद आपकी कुछ हेल्प हो सके। अगर आपको कुछ हेल्पफुल लगता है तो प्लीज़ मुझे कमेंट में शेयर करके ज़रूर बताइए और मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिए। इसके अलावा नेक्स्ट मेरी डिश है, आप सूजी का उत्पम या उपमा भी बनाकर दे सकते हो। ये सारी चीज़ें आपको बच्चे को जब चेंज कर करके दोगे तो बच्चे का इंटरेस्ट बढ़ेगा खाने में और उसको टेस्टी भी लगेगा और सारे न्यूट्रिशन उसकी बॉडी में भी जाते रहेंगे। तो गाइज़, ये थे मेरे कुछ ऐसे फूड्स जो आप अपने बच्चे को ईजिली घर में बनाकर दे सकते हो। इसके अलावा आप अपने बच्चे को कौन-कौन से फूड देते हो मुझे प्लीज़ कमेंट में शेयर करके ज़रूर बताइए और मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Bye bye.